नमस्कार किसान भई ओ फिर से एक बार आप सब लोगों का foarte फार माउस पर सौगत है एक कोशन था हमारे किसानभायों का जिसमें हमने पशुधन इंशुरंस अजनसीज इंसरउन्स बीमा या पशुधन बीमा के बारे में जो इनफॉर्मेशन दी हूई थी उसमें ही हमारे किसान भाई का एक question था कि हम insurance जो है वो पश्रुधन insurance हम कहां से निकाले उसके लेटर आज हम यहाँ पर यह video लेके आये हुए है इसका जो question था जो हमारे किसान भाई का उसके basis पर हमने जब inquiry की in fact यहाँ पर हमारे किसान भाई के लिए हम यह information देना चाहते है कि यह कोई किसी agency के बारे में promotion वाला video है नहीं है ना किसी agency का हम यहाँ पर आपको insurance निकालने के लिए आपको कह रहे है ऐसा कुछ भी नहीं है बस हमारे किसान भाई का जो question था उस question की related हमने कुछ यहाँ पर inquiry की कुछ search किया कुछ धुंडा उसके बाद में एक insurance agency जो है जो हमारे सामने है जिसके बारे में हम discuss करेंगे हम यहाँ पर हमारे किसान भाई को बता देंगे कि आप वो insurance agency जो है उसमें क्या information है और हमारे किसान भाईयों के लिए वो कैसे benefit होगा अगर आपको कोई insurance जो पशुधन विमा निकालना है तो उसमें भी क्या होगा उस policy की जानकारी प्लस उस policy के तहत क्या देए है policy के तहत क्या देए नहीं है यह सब हम यहाँ पर discuss करेंगे but आपको insurance कौन सा लेना है आपको पशुधन insurance कहां से निकालना है यह खुद आप और भी information लेखे या आपके आसपास की इलाके में जो insurance लोगों ने निकाला हुआ है उनसे जानकारी लेखे फिर आप insurance निकाल लेना यहाँ पर मैं आपको बस एक option बता रहा हूँ यह option अगीन किसी के marketing का नहीं है कुछ promotion का नहीं है बस हमारे किसान भायूं के लिए उसकी information रहे जो question आया था उसकी related मैं आपको यह information बता रहा हूँ तो हमने जब search किया information निकाला तो United Health Insurance Policy जो है उन लोगों का एक यह United India Insurance Company Limited उन लोगों का एक insurance policy है जिसमें वो पशु और पशु धन बिमा जो हमारे किसान भायूं के लिए है वो देते है उस policy की जानकारी अगर आप देखोगे तो सभी प्रकार के देशी संकर नक्सल विदेशी नक्सल के पशु जो निर्धारित आयू समुह में निधारित मुल्ले और जिने योग्य पशु चिकित्स से सौत्य प्रमान पत्र health certificate दिया गया है वो जो ये insurance उन लोगों को मिल सकता है कौन insurance निकाल सकता है जो पशु मालिक है या निजी डेरीज या corporate डेरीज या NDV की स्वामित्व वाली डेरीज ये लोग उसका बिमान निकलवा सकते है किन जोखिमियों के विरुद्ध बिमान लिया जाता है द्रुगटना अगनी तडियू, बार चक्रवात के कारण अथ्वा इस policy पॉलिसी अवदी में हुई या घटित बिमारियों से मुर्तिव तो आपको इंचुनस निकलवा सकते हो अत्रित प्रिमियम देकर स्थाई पूर्ण अशक्त अर्थता दुधारू, पशू का गर्बधारन या दूध देने में पूर्ण रूप से अशक्त होने पर काभी कवर आप ले सकते हो तो ये policy की अवत्रित क्या होगा policy में क्या हो सकता है और policy की तहत क्या देए है क्या आपको मिल सकता है policy जोखिम प्रारंब होने से पूरो बिमारी ये तू निमांकिद दस्तावे जगे पुर्ष्टिकरम पर बिमित राशी या बाजार मुल्य का भुकतान करेगी विविद रूप से भरा होगा दावा प्रमान प्रपत्र अहरता पार्त पशुचिकित सक्से प्राप्त मुर्त्यू प्रभाव पत्र पॉलिसी प्रमान पत्र और कान में लगा हुआ टैग ये पॉलिसी के तखत क्या देए है ये आपको मिल जाएगा कि पॉलिसी मिल जाएगी प्लस जैसे मैंने पहले भी कहा हुआ था कि अगर हम इंचुरेंस एनिमल का निकालता है उनके कान में यहां पे बिल्ला मारा जाता है तो वो जो टैग है वो भी आपको मिलेगा पॉलिसी के तखत क्या देए नहीं है अब इसमें क्या देए है नहीं है अगर लापरवाई अधीक भार लादना बरा वर्ताओ या कंपनी के लिखित सहमति के बिना पॉलिसी में लिखित प्रोयोजन के अलावा अन्य प्रोयोजन है तू पशू का उपियोग करना जब हम पॉलिसी निकाल रहे है तब हमें यह mention करना होता है कि हम जो चानवर है जो हमारा पशू है उसके हम किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं उसके अलावा अगर आप कुछ यूज़ कर रहे हो और उसकी मुरुत्ती होती है तो आपको बिमा नहीं मिलेगा जोकिंप्रारंब होने से पूर्व हुई द्रुगतना या बिमारी तो जब इंचरंस स्टार्ट होने के पहले ही अगर कुछ हो गया तो आपको नहीं मिलेगा बिमित पशू की चोरी या गुप्त विक्री अगर जो इंचरंस वाला है उसका अगर चोरी हो गया या गुप्त विक्री आपने की तो आपको इंचरंस नहीं मिलेगा असिक किलमेटर से आधिक आयू सुम्रुद्धी मार्ग से परिवहन किसी भी प्रकार के आसिक अशकताए युद्ध अबदाए नूकली अबदाए परिणाम गती पॉलिसी प्रारंब होने से 15 दिन के भीतर हुई बिमारी के कारण पशू की मुरुत्ती होने पर अगर इंचरंस हमने निकाला एंट पॉलिसी प्रारंब होने से 15 दिन के अंदर ही अगर पशू को कुछ बिमारी हो गई और उसका मुरुत्ती हो गया तो आपको इंचरंस पॉलिसी नहीं मिलती है प्लियो, निमूनिया, लिखिमपूर, जिला, आसाम ये कुछ तो उनका रहेगा वहाँ से स्थाई पॉर्ण तो अशक्ता, दुधारो पशू का गर्वधारन या दूद देने में पॉर्ण रूप से अशक्त हो जाना तो ये सब चीज़ों के अगर तहट आपको पॉलिसी तहट देए नहीं है नोट उपरख्त में वर्नित दाईदो और अपॉर्ण पूर्ण और संपूर्ण नहीं है अधिक जानकारी हेतू हमारी नजदी के शाखा कार्याले से संपर्ग करे तो ये एक जो United Health Insurance Company है जिसका हम study कर रहे थे United India Insurance Company Limited तो उस company के तहट आप पशिव और पशुधन भिमा योजना जो है वो आप ले सकते हो उसके लिए आपको थोड़ा सा जानकारी के लेना पड़ेगा कोन निकाल सकता है ये भी हमने discuss किया हुआ है उसके अंदर में फिर policy के तहट क्या देए है और क्या नहीं है ये भी हमने discuss कर लिया तो क्या होदा है कि किसान भाईयों कि हम जब ये इतनी सारी महनत करके पशों को पालते है और उस time पे अगर कुछ हो जाए तो उसका अगर insurance है तो पैसा मिल जाता है बहुत सारे हमारी किसान भाईयों को जो है वो insurance concept एक ही समझती है कि LIC जहां पे पैसा वहरो कुछ ना कुछ return मिल जाएगा पर उसके अलावा अभी थोड़ा सा ज्यादा समझने लगा है कि crop insurance जो हमारे पी विमा है वो एक थोड़ा सा अच्छा सा famous हो चुका है कि हमारी किसान भाईयों को पता है वो बड़ उसके अलावा भी जो है कि अपने खुद का insurance हो गया जो तुमारा फिर animal insurance हो गया तो उनका insurance होना भी जरूरी है क्योंकि यार लाइफ में कुछ भी हो सकता है कि uncertainty life है कि पता नहीं है क्या होने वाला है तो जिस जिस चीज का insurance आपने निकाल सकते है उस चीज का insurance होना चाहिए जानोरों का insurance होना चाहिए पीक विमा होना चाहिए अगर आपके पास अगर फल फ्रूट है तो फल बाग है तो उसका विमा होना चाहिए जो भी चीज का insurance ले सकते हो उसका निकालना चाहिए ये भी एक तरह का जो government बेनिफिट जैसा ही है इसमें भी government के benefits है तो आपको जो है ये ऐसे जो benefits है वो लेने चाहिए यह क्योंकि जितना हो सकता है हमारे किसान भाईयों के लिए यह सब चरूरी है अगर हम insurance agencies यह सब जो हमारे पशों का बीमा जो है वो अगर नहीं कराएंगे तो बाद में कुछ होता नहीं है मतलब इतना अपने ज्यादा cases है नहीं है अगर कुछ हो गया भी बीच में जैसे बीमारी आई थी तो कुछ हो गया तो आजकल पशों की prices भी बहुत बढ़ गई है अगर आप भैस लेने जाओगे दूद की तो उसका 50-60,000 की उपर उसका price है minimum कम से कम तो यार उतना सारा अगर loss हो जाए तो दुख दर तो बहुत होता है क्योंकि मैंने भी देखा हुआ है लोगों के पशों को कुछ होता हुआ उनकी भी दर्द मैंने देखे हुए है तो यार वो सब चीज़ों को देखते हुए न तो ये अगर चलो जानवर गया तो गया कुछ कर नहीं सकते है बट उसकी related अगर हमने इतना मेहनत करके उसको पाला हुआ है और ऐसे कोई insurance agency है गवर्मेंट के scheme है पशुदन येजनाए है जहां पे insurance premium बहुत कम भरना पड़ता है गवर्मेंट के benefits है तो वो लेना चाहिए जितना तुम ये सब चीज़ों में थोड़ा सा ध्यान दोगे उतना हमारे किसान भाईयों के लिए वो helpful हो जाएगा तो ये हमारे किसान भाई का question था कि पशुदन भिमा कहां से करा है किस से करा है तो United India United Health Insurance Agency जो है वो भी देते है ये तो एक example था ऐसे ही आप खुद भी बहुत सारे आपके आसपास के area में जो है उनसे inquiry करके insurance आप ले सकते हो बट वो insurance लेना जरूरी है ले लो और भी कुछ लगता है तो हमें comment में बता दो हम आप लोगों के लिए कुछ और information लेके आने की कोशिश करेंगे बने रहे हमारे साथ में फुल से फामाउस वीडियो अच्छा लगा तो उसको like करो ज्यादा से ज्यादा हमारे फार्मल भायों तक share कर लो ताकि उनको भी ये information पता चले अपने जो पशुत धन है वो धन का संभाल करो और insurance जो है वो निकालो क्योंकि वो आपके लिए फायदेखा होगा वापोस एक बार कह रहा हूँ कि ये एक information है आपके लिए अगर आपको इससे भी अच्छा कोई और information मिलता है जिससे आप कौन सी insurance agency आपको लेना है ये समझता है बताता है कोई या आसपास कुछ है तो वो inquiry करके अच्छा सा insurance आप निकालो जै जवान जै किसान